अपने बेड्रूम में तो सब अपनी अपनी प्राइवेट लाइफ जीते हैं लेकिन फिल्म स्टार्स के बेड्रूम में क्या होता है ये रहसे सभी जानना चाते हैं जाहिसी बात है कि अपने अपने बेडरूम सीक्रिट सब चुपाना चाहते हैं लेकिन विद्या बालन दिपिका पाडुकोर और करिना कपूर तीन ऐसी आर्टिसिस रही जिनोंने अलग अलग टीवी शो में हसी मजाग के दुरान अपने बेडरूम के अजीब और गरीब रास खोले हैं इन में से तो कई राज ऐसे हैं जिने सुनकर आप हस्ते हस्ते लोड़ पूर्ट हो जाएंगे सबसे मज़दार बाते तो दिपिका पाडुकोर ने बताई थी ये बात 2019 में दिपिका ने एक आवार्ट फंक्शन की समय कही दसलु समय दिपिका और रंवीर की ताजा ताजा शादी हुई थी लेहाज आवार्ट शो के होस्ट उनने छेड रहते इसे दुरान दिपिका ने स्टेज पर ये अपने बेडरूम की कुछ परसनल बाते शेय की दिपिका ने कहा रंवीर बेट पर आने से पहले काफी देर तक शार लेते हैं वो टॉलेश सीट पर काफी लंबे वक्त तक बैठे रहते हैं लेगिन ये ही बात करते करते दिपिका ने अपने फ्लो में कहा वो बेड में भी काफी वक्त लगाते हैं दिपिका के ये बोलते ही सब हस्परो और दिपिका और अन्वीर भी शर्मा गए हालकि बात में दिपिका ने फौरण बातों को समाल और कहा मेरा मतलब बिस्तर पर सोने के लिए जाने में भी उने कापी वक्त लगता है वही करेना का पूरा सेफ अलीखान से भी अब उनके बेडरूम सीकर्ट के बारे में पूछा गया तो सेफ ने करेना के रूचीन के बारे में बताया था सेफ ने कहा था कि बेट पर आने से पहले हर रात प्रातना करना करीना करूटीन है वो ये काम कभी भी मिस नहीं करती हालकि सोने से पहले टीवी देखना भी करीना की आदत है और बिना टीवी देखियोंने नीद नहीं आती वही विद्या बाले ने भी अपने कुछ बेडरूम सीकर्ट करन जोहर के शोव में शेय किये थे जब करे ने विद्या से पूछा कि वो बेडरूम में खाने पीने के लिए क्या रखती है चौकले, ग्रीन थी या फिर कुछ और तो विद्या ने इसका जवाब काफी नौची अंदाज मिलिया और कहा था कि वो बेडरूम में बस पानी रखते हैं क्योंकि पानी यी प्यास को बुझा सकता है हाई-फिम सास के बेडरूम यू तो लंग्ज़ी से भरे होते हैं अपने बेडरूम की बाते जब वो भी शेयर करते हैं तो इसमें मस्ती का अंदाज जादा होता है बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को और येस, डोंट फोगेट तो प्रेस्ट बेल इकन ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फॉमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं